Questions related with octet rule and IONIC BOND. तो जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है on reaction of potassium with fluorine. तो साफ सी बात है, एक तो आपके पास मेटल है पोटेशियम, ठीक है जी, दूसरा आपके पास नॉन मेटल है फ्लोरीन। तो एक नॉन मेटल मेटल को अट्रैक्शन फोर्स लगाएगा केटायन और एनायन बनाकर, केटायन एनायन, तो इन दोनों के बीच अट्रैक्शन फोर्स तो 101% एनर्जी रिलीज ही होगी। That's why released and IONIC BOND is formed, क्योंकि मेटल नॉन मेटल है। चलिए आगे देखते हैं। The incorrect order of lattice energies of the given ionic compounds. तो लैटिस एनर्जी चार्ज की डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस की इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है जी। तो जो हमारे पास चार्ज सबसे ज्यादा मिलेगा, तो चार्ज सबसे ज्यादा मिलेगा, तो जैसे कि मैं आपसे बोल रहा हूं कि इनकरेक्ट कह रहा है, तो यहां तो ये बिल्कुल ठीक है, साइज भी छोटा है एमजी का, किससे, कैल्शियम से, ये ठीक है। उसके बाद उसने कहा जी फ्लोराइड फ्लोराइड सेम चल रहे हैं, बट लिथियम साइज में स्मॉल है, तो लैटिस एनर्जी यहां सेकंड केस में एल आई एफ की ज्यादा होनी चाहिए, तो ये गलत हो गया है। फिर यहां केटायन सेम है, एनायन अलग है, तो छोटे एनायन की लैटिस एनर्जी ज्यादा होनी चाहिए अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला। जिसकी चार्ज ज्यादा है M G plus two O minus two, उसका लैटिस एनर्जी ज्यादा होनी चाहिए, ये भी ठीक है। और यहाँ पहले वाले में प्लस टू माइनस टू हो रहा है, अगले वाले में प्लस टू माइनस वन हो रहा है, उससे अगले वाले में हमारे पास केटायन छोटा है, चार्ज तो सेम ही है, तो सेकंड मिसमैच्ड है। अगर किसी भी atomic number of inert gas is Z, मान लीजिए नियोन है, इसका एटॉमिक नंबर जेड है, then IONIC BOND can be formed. अगर आप इसमें एक जोड़ें तो ये सोडियम बन जाएगा, अगर आप इसमें घटाएं तो ये फ्लोरीन बन जाएगा, IONIC BOND बन जाएगा। अगर आप इसमें 2 ऐड करें तो ये मैग्नीशियम बन जाएगा, और माइनस टू करें तो ये ऑक्सीजन बन जाएगा, तो भी IONIC BOND बन जाएगा। तो दोनों ही कंडीशंस में, चाहे प्लस वन माइनस वन हो, चाहे प्लस टू माइनस टू हो, IONIC BOND का फॉर्मेशन हो ही जाना है। What is the formula of metal phosphate if formula of its chloride? देखिए इससे हमें एक समझ आएगी कि यहां मेटल का जो चार्ज है वो प्लस टू है और फॉस्फेट का चार्ज सब बच्चों को पता है माइनस थ्री होता है। तो हमें करना क्या है, इंटरचेंज करना है सिर्फ, ठीक है जी।
तो Mg जो M है वो थ्री चलेगा, थ्री चलेगा, लो जी M three P O four whole twice इसका आंसर बन जाएगा। अब हमें कहा गया है consider two molecules P Q, लो जी monovalent cation and anion plus one minus one and X Y divalent cation and anion, low ji the ratio of their lattice energies assume size of x plus two, इसका जो साइज है and y minus two to be triple the size of P and Q, इसके कंपैरिजन में साइज का तीन गुना है, इसका साइज भी तीन गुना है, ठीक है जी। Assume size of x plus two and y minus two be triple the size of P and Q। तो एक काम करते हैं, लैटिस एनर्जी का फॉर्मूला रखते हैं, charge Q1 Q2 R plus plus R minus, और यहां रखते हैं Q1 Q2 R plus plus R minus. तो कहीं ना कहीं ये जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है, कहीं ना कहीं ये जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है, इसको जब हम कंपेयर करेंगे तो ये one into one divided by one into one, और ये जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है, ठीक है ना, ये अब आपके पास टू इंटू टू और ये थ्री इंटू थ्री, क्योंकि इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस जैसे जैसे आप साइज तीन गुना करेंगे वैसे वैसे ये तीन गुना हो गया, ये भी तीन गुना हो गया। तो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस दोनों के बीच की हमारे पास स्क्वायर नाइन टाइम्स होने से हमारा जो आंसर आएगा वो नाइन इज टू फोर आ जाएगा। लीजिए, ग्रुप ऑफ इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट आप समझदार हैं, पीरियोडिक टेबल आपने पढ़ा हुआ है, सीधा सीधा electropositive element sodium potassium rubidium पे टिक लगेगा। Which of the following species contains a non metallic cation. अब देखो chromium Cr two, Cr two O, C R O two C L two, N O C L, N H four C L, A L C L three. भाई ये तो कोवलेंट ही है, इसके बीच तो कोवलेंट बॉन्ड बन रहा है, क्लियर। यहाँ मेटल है, यहाँ भी मेटल है, लेकिन यहाँ मैंने आपको बताया था, आप अपने नोट्स चेक करें, अमोनियम क्लोराइड में केटायन ऐसा है जो ग्रुप ऑफ नॉन मेटल से बना हुआ है, तो non metallic, non metallic cation, non metallic cation इसमें आपको दिख रहा है। The internuclear distance of LiF will be, internuclear distance of the LiF will be, तो लेस देन that of, देखो फ्लोरीन फ्लोरीन सेम है, तो NaF से तो कम होएगी होएगी, वो तो पक्का ही है, क्योंकि सोडियम से रेडियस ऑफ लिथियम कम है, ठीक है जी। इक्वल भूल जाओ, मोर देन भूल जाओ, इक्वल भूल जाओ, तो पहला आंसर मैच कर जाएगा। रुबिडियम ब्रोमाइड, इलेक्ट्रिसिटी करंट कर रहा है, क्लियर ना, कंडक्ट कर रहा है मोलिकुलर, अ, मोल्टन स्टेट में पिघली फॉर्म में, तो भाई उसका वजह है सिंपल कि उससे केटायन और एनायन फ्री फॉर्म में आ गए, तो free ions are the reason for the conductivity in the molten ionic compound. तो हमें इनकरेक्ट, अ, करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढना है। क्या लैटिस एनर्जी चार्ज के, अ, रेडियस के स्क्वायर के बराबर है? बिल्कुल नहीं है। क्या ये जो where the, uh, where R is the inter ionic distance, तो तो इनवर्स होती है। Lattice energy directly proportional to charge है, हाँ है, क्लियर, और ये आयंस के चार्ज है, तो बिल्कुल ठीक स्टेटमेंट लिखा हुआ है 110 के अंदर। Ionic mobility of ions in the aqueous solution, जितना बड़ा साइज होएगा आयन का उतनी उसकी मोबिलिटी कम हो जाएगी। Ionic mobility of ion the aqueous solution inversely to the radius of ion in the gaseous state, बिल्कुल गलत है। लिथियम प्लस का जो गैसियस स्टेट का रेडियस है और जो एक्वस फॉर्म का रेडियस है उसको हम देखें तो एक्वस स्टेट की जो रेडियस है वो मच मच हायर है, तो एक्वस स्टेट में उसकी जो मोबिलिटी है वो बहुत कम है, साइज के साथ मोबिलिटी कम होती है, और यहाँ जो मोबिलिटी है वो ज्यादा है। तो ionic mobility of ion in the aqueous state is inversely proportional to the radius of ion in the gaseous state. तो अगर गैसियस स्टेट की रेडियस कम है तो आयनिक मोबिलिटी भी आपके पास कम है, अ, ज्यादा है। तो यहाँ ionic mobility of the ion in aqueous state, और यहाँ आपसे कह रहा है कि radius of ion in the gaseous state, तो मोबिलिटी इनवर्स ना होकर डायरेक्ट चली जाएगी। तो ऑल ऑफ दिस की बात है, तो 110 के अंदर स्टेटमेंट गलत हो गया क्योंकि पहला तो गलत ही था। One having minimum melting point, तो भाई लैटिस एनर्जी देख लो, सीधा आंसर। पोटेशियम सेम पड़ा हुआ है और मिनिमम मांग रहा है आपसे, तो K I is the answer, K I is the answer. The ionic mobility of Na plus aqueous is lower than that of K plus aqueous. तो ionic mobility of Na plus aqueous is lower क्योंकि इसकी हाइड्रेशन ज्यादा हो रखी है, और जिसकी हाइड्रेशन ज्यादा हो रखी है उसकी स्पीड और कंडक्टिविटी दोनों के दोनों कम हो जाएँगी। Hydration radius of Na plus is more than that of K plus. Mobility इसलिए कम हुई है। The least tendency to form covalent compound is shown by, वो तो साफ है covalent character beryllium magnesium calcium में से, क्योंकि इसकी आयोनाइजेशन एनर्जी भी ज्यादा हो गई है। That's why जो बेरिलियम है उसकी टेंडेंसी कम होएगी आयनिक बनाने की, और कोवलेंट बनाने की टेंडेंसी इसकी ज्यादा होने वाली है, कोवलेंट बनाने की टेंडेंसी इसकी ज्यादा होने वाली है। तो मुझे लगता नहीं किसी भी क्वेश्चन में आपको कंफ्यूजन है, ठीक है जी। तो यहाँ से आप चेक कर लें, और इसको आप चेक कर लें, एक समरी में फटाफट बोल देता हूं वो क्या है। पहले क्वेश्चन में उसने पूछा था के और एफ, मैंने कहा जी IONIC BOND बनाएंगे एनर्जी घटेगी। इनकरेक्ट कह रहा था लैटिस एनर्जी में चार्ज ज्यादा, लैटिस एनर्जी ज्यादा, स्मॉल साइज लैटिस एनर्जी ज्यादा। और किसी नोबेल गैस को जेड मान लो तो उसके आगे पीछे एक एक दो दो एलिमेंट आपस में IONIC BOND बना सकते हैं। फॉस्फेट माइनस थ्री है, मेटल प्लस टू है, तो फॉर्मूला वन आ जाएगा। ये क्वेश्चन में आप लैटिस एनर्जी के लिए यहां लैटिस एनर्जी पुट करें, Q1 Q2 पुट करें और इस जगह पे इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस को पुट करते हैं और ये R plus plus R minus को इंडिकेट कर रहा है। ठीक है जी, उसके अकॉर्डेंस में हमने क्वेश्चन सोल्व किया है। Group of electropositive element first है, नॉन मेटेलिक कैटायन अमोनियम क्लोराइड में है, लिथियम छोटा है तो लेस देन Na है, रुबिडियम फ्लोराइड अगर मोबिलिटी शो कर रहा है, सॉलिड स्टेट में करंट शो कर रहा है, नहीं कर रहा और, अ, लिक्विड में कर रहा है, तो इसका मतलब उसके अंदर फ्री आयंस हैं। और लैटिस एनर्जी आर स्क्वायर के डायरेक्टली तो और इनवर्सली दोनों ही नहीं है, वो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस के इनवर्स है। ठीक है जी, और ionic mobility of the ion in aqueous state clear है, ये पता ही है कि साइज उसका क्या कर जाना है, बढ़ जाना है आयनिक मोबिलिटी, और आयनिक मोबिलिटी कम हो जानी है। और उसने कहा जी radius of ion in the gaseous state, radius of ion in gaseous state, तो आयनिक मोबिलिटी गैसियस स्टेट में साइज छोटा स्पीड ज्यादा, और अगर एक्वस स्टेट में लेकर जाऊं तो साइज छोटा स्पीड, साइज छोटा एक्वस फॉर्म में साइज बड़ा हो गया तो स्पीड उसकी क्या हो जानी है, कम हो जानी है। तो लिथियम की speed ionic mobility aqueous state में ज्यादा है, लेकिन रेडियस भी उसकी ज्यादा है, तो डायरेक्टली का साइन आना चाहिए था यहाँ पर। तो अगले तीन क्वेश्चन में भी यही सेम मेथड मैसेज आपको दिया गया है। कोवलेंट बनाने का नेचर बेरिलियम के अंदर है क्योंकि इसकी लैटिस एनर्जी, आयोनाइजेशन एनर्जी बड़ी ज्यादा है, और ionic mobility of Na plus aqueous lower than that of K plus aqueous क्योंकि ये हाइड्रेटेड ज्यादा है। अमंग द फॉलोइंग हेलाइड, हेलाइड वन है मैक्सिमम मेल्टिंग पॉइंट जिसका लैटिस एनर्जी ज्यादा, मैक्सिमम मिनिमम पूछ रहा है, लैटिस एनर्जी कम है।